महाराष्ट्र पुलिस के आतंकवाद निरोधी दस्ते ने Pune से एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार व्यक्ति रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी कि DRDO में वरिष्ठ वैज्ञानिक के तौर पर तैनात था। ATS सूत्रों के मुताबिक इस वैज्ञानिक को पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी की एक महिला ने जासूसी में फंसा रखा था, जिसके चलते वो DRDO से जुड़ी सारी गोपनीय जानकारी उस खुफिया एजेंट को दे रहा था। एक ATS अधिकारी ने बताया कि हमें वैज्ञानिक और उस एजेंट की चैट्स, वीडियो कॉल्स जैसी कई जानकारी मिली है। इस वैज्ञानिक को 3 मई को गिरफ्तार किया गया था और 4 मई को उसे Pune में अदालत के सामने पेश किया गया, जहां से उसे ATS को रिमांड पर सौंप दिया गया है। Maharashtra state anti terrorism squad ने एक बयान में कहा कि ये वैज्ञानिक DRDO के कई सामरिक रूप से बेहद अहम प्रोजेक्ट से जुड़ा हुआ था। इनमें कई मिसाइल प्रोजेक्ट्स भी शामिल थे और वैज्ञानिक को अपने पास मौजूद गोपनीय जानकारी के दुश्मन तक पहुंचने पर देश की सुरक्षा को खतरा होने का पता चला था। इसके बावजूद उसने honey trap के मायाजाल में फंसकर सारी जानकारी दुश्मन एजेंट को उपलब्ध करवाई। वैज्ञानिक के खिलाफ जांच की शुरुआत DRDO से एक शिकायत मिलने के बाद शुरू की गई थी। DRDO ने पिछले साल सितंबर अक्टूबर से शुरू हुए इस सिलसिले में प्राइमरी जानकारी ATS को दी थी। इसके बाद ATS ने वैज्ञानिक की वीडियो कॉल, सोशल चैट और वॉइस मैसेज को ट्रेस करना शुरू कर दिया और आखिर में उसे दबोच लिया। मुंबई में ATS की कालकोची इकाई में ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया है और आगे की जांच जारी है। अब आपको बताते हैं कि क्या है ये honey trap और कैसे फंसता है कोई इसमें। Honey Trap किसी खुफिया एजेंसी द्वारा खूबसूरत महिला जासूसों के जरिए किसी अहम पद पर बैठे व्यक्ति को अपने जाल में फंसाना होता है। इसके लिए महिला जासूस अपने शिकार को अपनी खूबसूरती का इस्तेमाल कर प्रभाव में लेती है। इसकी शुरुआत आमतौर पर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के जरिए दोस्ती बढ़ाने से होती है। DRDO वैज्ञानिक के मामले में भी इसी तरीके का इस्तेमाल किया गया था। आज के एक्सप्लेनर में इतना ही। ऐसे और वीडियोस को देखने के लिए देखते रहिए IANS TV.